तो आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। आज मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ को लेके बात करने वाला हूँ, क्या जब आप इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो आपसे बॉन्ड साइन करवाते हैं कंपनी वाले, और करवाते हैं तो क्या Digital Marketing या फिर आप सॉफ्टवेयर लाइन में भी हैं तो बॉन्ड साइन करना कितने हद तक ठीक है और करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और क्या हमें उस साइन करने के बाद अगर कंपनी अगर हम छोड़ना चाहें तो क्या हम छोड़ सकते हैं या नहीं छोड़ सकते हैं। तो आज हम इसी के ऊपर बात करने वाले हैं। तो hello guys, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है अनीश सिन्हा, आप देख रहे हैं हैशटैग Window. देखिए, Digital Marketing हो या सॉफ्टवेयर लाइन हो, किसी भी फील्ड में आप हैं तो अगर कंपनी थोड़ी सी छोटी होती है ना, तो अक्सर ये चीज़ देखा गया है कि वो आपसे बॉन्ड साइन करवाएंगे। ठीक है, कंपनी वाले आपसे बॉन्ड साइन कराते हैं। बॉन्ड साइन में दो तीन चीज़ें मैंने देखा हुआ है जो ट्रेंड चलता है। चाहे तो वो आपसे टेंथ ट्वेल्थ की जो मार्कशीट होती है वो भी रख लेते हैं, आपके पास ओरिजिनल मार्कशीट मांगते हैं आपसे कि भाई ओरिजिनल मार्कशीट दे दो, जब आप छोड़ोगे एक साल का के बाद तो हम आपको दे देंगे। ये मैंने, ये मैंने नोटिस में तब आया था जब मैं एक इंटरव्यू देने के लिए नोएडा में ही गया हुआ था, सेक्टर दो के आसपास। तब मुझसे ये चीज़ की गई थी। बड़ा ही बेकार कंपनी था, मतलब मैं ट्रस्ट मी, ऐसी कंपनी में तो मैं कभी भी जॉब करना नहीं चाहूँगा और मैं किसी को भी सजेस्ट नहीं करूँगा कि अगर ऐसी कोई कंपनी है जो आपसे बॉन्ड साइन के नाम पे आपसे सर्टिफिकेट्स मांग रही है, तो बोल रही है कि सर्टिफिकेट आप हमें दे दो, हम सेफ रखेंगे अपने लॉकर रूम में और जब भी आप छोड़ के जाओगे तो हम आपको वापस कर देंगे। तो भाई इन लोगों से बच के रहिए, ऐसी कोई काम करने की बिल्कुल भी आपको ज़रूरत नहीं है। कई लोग ये भी लिख रहे थे कि क्या हम उसको कलर्ड कॉपी करवा के उसे दे सकते हैं। भाई दे दो, उन लोगों के साथ वैसा ही होना ठीक है। आप कलर्ड कॉपी करा लो और, और ओरिजिनल ना अपने पास ही रखो और जॉब आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उससे, उस, उसमें कोई परेशानी भी नहीं होती, रखे रहे फिर वो, ठीक है। एक चीज़ तो ये चलता है। दूसरा चलता है कि वो आपसे चेक साइन करवाते हैं, मतलब थोड़ा बहुत मतलब अमाउंट का, या फिर आपसे दो लाख रुपए या एक लाख रुपए का चेक साइन करवाते हैं और अपने पास रख लेते हैं। इन केस अगर आप छोड़ के जाते हो तो आपके अगेंस्ट हम केस कर सकें, बट जनरली ऐसा होता नहीं है। कंपनी के पास या मल्टीनेशनल कंपनी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो एक एक लॉयर हायर करे दो लाख रुपए के लिए और आपके पीछे केस फाइल करे और आप आपसे दो लाख रुपए निकलवाने की कोशिश करें। ठीक है, ये सिर्फ एक तरह से आप बोल सकते हो कि डराने का, और ख़ास करके डराने का तरीका है, और ख़ास करके इंडिया में अगर मैं बोला जाऊँ बोला जाए तो ये ट्रेंड नहीं काम करता। अब किसी से आप कोई ज़बरदस्ती काम नहीं करवा सकते हैं, ठीक है। कई बार देखा गया है कि कंपनी वाले बिल्कुल बोलते हैं कि नहीं, अगर आप छोड़ के जाओगे तो हम आपके ऊपर केस कर देंगे और जनरली नहीं होता है। देखिए, कुछ सिनारियों में ये चीज़ें कामयाब हो, हो जाती हैं जब कि कंपनी बहुत बड़ी है और आप आपके पीछे लाखों का इन्वेस्टमेंट किया हुआ है कंपनी ने। समझ लीजिए आप किसी कंपनी के ट्रेजरी हेड हैं और उसके लिए आपको ट्रेनिंग देने के लिए उसने फ़ॉरेन भेजा या फिर इंडिया के किसी कॉर्नर में भेजा, वहाँ पर फाइव स्टार होटल का खर्चा उठाया उसने, आपको वहाँ पर रखा, आपको ट्रेनिंग दिया और उसके बाद आप छोड़ के जा रहे हो, तब तो बात समझ में आती है। अगर कंपनी की आपकी सैलरी ही पंद्रह बीस हज़ार रुपये है और ट्रेनिंग के नाम पर क्या दो चार प्रोजेक्ट पर काम कराना सिखा दिया या फिर ऑफ पेज सबमिशंस करना सिखा दिया, तो ये कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। अगर ये चीज़ को लेके अगर कोई कोर्ट में भी जाता है तो ज़्यादा देर देर तक ये केस टिक नहीं सकता है। आप किसी से ज़बरदस्ती काम नहीं करवा सकते हो, और ख़ास करके इंडिया में लॉ के हिसाब से अगर चलें तो यही चलता है कि अगर नहीं, अब मेरी तबीयत ख़राब है मान के चलता हूँ, तो क्या कंपनी वाले मेरे से ज़बरदस्ती काम करवा सकते हैं? मेडिकल ग्राउंड में अगर आपने मेरे से बॉन्ड साइन करवा भी लिया तो किसी के बाप की हिम्मत नहीं है कि आप मेरे से काम करवा लो, ठीक है। अगर आपने दो लाख रुपए चार लाख रुपए भी अगर आपने मेरे से ले रखा, मतलब कि साइन करके मैंने दिया हुआ है, अब मेरी तबीयत ख़राब है भाई, मेडिकल ग्राउंड पर तो मैं निकल ही सकता हूँ, या फिर कोर्ट में भी चला जाए बंदा, अगर वहाँ भी जाके अगर बात करेगा तो समझ में आ जाएगा, जो सामने वाला जज बैठा हुआ है वो सब समझता है कि हाँ भाई इसने क्या किया है नहीं किया है, ठीक है। तो वो वो बोलेगा कि आपकी ट्रेनिंग पर हमने इतना खर्चा किया। मैं फिर से बोलूँगा कि अगर छोटी कंपनी होती है तो इतना ज़्यादा लफड़े पालने की वो कोशिश नहीं करती, वो बोलती है कि भाई तू जा, ठीक है, हम दूसरा बंदा हायर कर लेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा टेंशन मत लीजिए। अगर इस चीज़ को लेके आप किसी लॉयर से भी अगर आप डिस्कस करेंगे तो वो भी बोलेगा अरे कोई दिक्कत नहीं होता है, जिसको छोड़ के जाना है बिल्कुल चला जाओ। अगर उसने चेक भी लिया हुआ है आप बिल्कुल चेक स्टॉप पेमेंट करवा दो और बिंदास होकर निकल जाओ, उससे कोई दिक्कत नहीं होता है। आप लॉयर से डिस्कस कर लेना, घर में डिस्कस कर लो, सबसे अच्छी बात है। पापा मम्मी से बात करो, ऐसा सब चीज़ है और मैंने दिया था, अब मैं वापस छोड़ना चाहता हूँ, बस। देखिए कोई दिक्कत नहीं होती, सही बता रहा हूँ। कई सारे फ्रेंड्स हैं जिन्होंने <laughs> ऐसा करके निकले हैं और कंपनी वालों को भी कोई दिक्कत नहीं हुआ है। बैठ के बात करने से चीज़ें सॉल्व आउट हो जाती है। थोड़ा कोशिश कीजिए कि अगर कंपनी वाले से निगोशिएट करके अगर आप निकलना चाहते हैं, निकल सकते हैं, उसमें कोई बहुत बड़ी डील नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये बोलूँगा कि किसी भी बॉन्ड को साइन करने से पहले थोड़ा आप रिसर्च वर्क सोच लीजिए, डिस्कशन कर लीजिए अपने घर पे, अपने फैमिली मेंबर्स से और अपने बॉस से, जिसके साथ आपको यहाँ पर रह के काम करना है। अगर आपको थोड़ा टाइम लेना है तो आप तब भी आप बोल सकते हो कि दो तीन महीने के बाद मैं बॉन्ड साइन कर दूंगा, यहाँ का थोड़ा माहौल देख के, तब भी मेरे ख्याल से कंपनी वाले मान जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है उनको।
बट आप हड़बड़ाहट में कि आपको जॉब चाहिए और बॉन्ड साइन कर देते हैं तो भाई उन सब चीज़ों से जितना ज़्यादा बच सकते हैं। मैं बोलूँगा ऐसी कंपनी में काम करने की ज़रूरत नहीं है जहाँ पर आपसे बॉन्ड साइन करवाते हैं। देखिए मैं फिर से बोलूँगा, मैंने कई सारे वीडियोज़ में भी बोला है, अगर एक साल का बॉन्ड साइन करवा रहे हैं आपसे, कर सकते हैं, क्योंकि आप किसी कंपनी में आप जाके ज्वाइन करेंगे और थोड़ा बहुत ही काम करना स्टार्ट करते हैं, उसके बाद समझ में आ जाता है कि ठीक है, तो एक साल तो किसी भी कंपनी में जा जाते हैं तो थोड़ी देर रुकिए, जब तक वहाँ रुकेंगे नहीं तो वहाँ का माहौल आपको समझ में नहीं आएगा। तो रुकिए, एक साल का बॉन्ड कर सकते हैं साइन, कोई दिक्कत नहीं है। कहीं का भी एक्सपीरियंस कम से कम एक साल का तो हो किसी कंपनी में, आप जाके छः महीने में चेंज कर लेंगे, किसी, किसी छः महीने फिर चेंज कर लेंगे तो वो ठीक भी नहीं है, तो आप कर सकते हैं। मेरे मेरे ख्याल से अगर आप एक से डेढ़ साल दो साल का बॉन्ड है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर, अगर आपको उसी फील्ड में काम करना है तब तो आपको कोई बिंदास बिल्कुल साइन कर दीजिए और आगे बढ़ जाइए। बाकी वीडियो के, को अगर पसंद आया है आपको तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्या आपके साथ कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ है जो ये दो इंसिडेंट मैंने बताया कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो रख लेते हैं या और आपसे एक चेक साइन कराते हैं। इसके अलावा कुछ और चल रहा है मार्केट में तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आया है तो मैं उसको उसके ऊपर भी रिसर्च करूँगा क्या हो रहा है और फिर इस पर वीडियो लेके आऊँगा। बाकी वीडियो पसंद आया, यहाँ तक देखा है तो लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। बाकी फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।